अम्बा करना चाहती थीं भीष्म से विवाह। mahabharat के अनुसार देवी अम्बा राजा शाल्व को मन से अपना पति मानती थीं। वह राजा शाल्व से ही विवाह भी करना चाहती थीं, लेकिन अचानक भीष्म पितामह के स्वयंवर में आने और जीतने के बाद उन्होंने अम्बा और उनकी दोनों बहनों का विवाह विचित्रवीर्य से करवाना चाहा, तो अम्बा ने इनकार कर दिया। यह सुनकर भीष्म ने उन्हें राजा शाल्व के पास भेजा। तब राजा शाल्व ने अम्बा का यह कहकर त्याग कर दिया कि तुम्हें स्वयंवर में भीष्म पितामह ने जीता है, ऐसे में तुम पर सिर्फ उनका ही अधिकार है। यह सुनकर अम्बा हस्तिनापुर वापस लौट आईं और भीष्म पितामह से विवाह का प्रस्ताव रखा। भीष्म पितामह ने आजीवन ब्रह्मचर्य का प्रण लेने के कारण उन्होंने अम्बा के प्रस्ताव को ठुकरा दिया। भीष्म ने जब अम्बा से विवाह का प्रस्ताव ठुकरा दिया, तब वह न्याय की गुहार लिए भगवान परशुराम के पास पहुंची। तब परशुराम ने अम्बा से कहा कि हे देवी, आप चिंता न करें, मैं आपका विवाह भीष्म से करवाऊंगा। यह कहकर परशुराम ने भीष्म को बुलावा भेजा और कहा कि तुम्हें इस कन्या से विवाह करना होगा। अपनी प्रतिज्ञा में बंधे भीष्म ने अपने गुरु की बात नहीं मानी, जिसके बाद दोनों वीरों में भयानक युद्ध शुरू हो गया। दोनों में से किसी की भी हार जीत का फैसला नहीं हो सका। देवताओं ने आकर युद्ध को बंद करवा दिया। उसके बाद निराश होकर अम्बा ने वन में तपस्या की और भगवान शिव को प्रसन्न कर भीष्म की मृत्यु का कारण बनने का वरदान प्राप्त किया था। इसके बाद अम्बा ने शिखंडी के रूप में जन्म लिया और भीष्म की मौत का कारण बनी। बाकी शिखंडी वाली कथा आप सबको मालूम ही है।